हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है MP three stitching YouTube channel में। और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ये बैक नेक की बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाना सीखेंगे, तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मैं ऐसी ही डिज़ाइन के वीडियो हमेशा आपके लिए लाती रहती हूँ। तो चलिए हम वीडियो बनाना शुरू करते हैं। तो मेन वाले पार्ट को साइड में रख दिया है और अस्तर को हम खोल के रख लेंगे। अस्तर तो आपको अस्तर को खोल के रख लेना है और मैंने अस्तर को डबल करके रख लिया है। और आपकी जितनी भी लंबाई आए उसमें एक इंच का आपको मार्जिन का एक्स्ट्रा मिला के रख लेना है। तो साढ़े चौदह इंच पे मैंने ले लिया है और इसके शोल्डर रखेंगे अट्ठाईस सीना है, तो अट्ठाईस सीना में हमारे शोल्डर आएंगे छः इंच और आर्मोल भी हमारे आएंगे इसमें छः इंच। और लाइन को हमको सीधा कर लेना है और हमको हाफ इंच अंदर की साइड में ले लेना है। ये हमारा बोट नेक है, तो बोट नेक में हमारे शोल्डर ज़्यादा रहते हैं तो हमको डाउन करना रहता है आर्म होल की तरफ। अब आपको सीना का चौथाई भाग लेना है, सात इंच पे आएगा अट्ठाईस सीना है और डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है। तो दोनों लाइनों को हमने सीधा मिला लिया है। अब आपको आर्म होल में गोलाई करनी है। तो अब आपको गले की लंबाई और चौड़ाई लेनी है। तो गले की चौड़ाई रख रही हूँ मैं तीन इंच और लंबाई भी रख रही हूँ मैं और तीन इंच लंबाई और चौड़ाई बराबर ही रखी है हमने। और एक बॉक्स बना के पहले हम कट कर लेंगे ताकि आपको समझने में आसानी रहे। अब आपको गले में शेप दे देना है। अब आपको यहाँ से डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है, डेढ़ इंच की दूरी से, और लंबाई और चौड़ाई आपको बराबर ही रखी है। और ग्यारह इंच पे हम नीचे की साइड में निशान लगाएंगे और नीचे से चौड़ाई तीन इंच रखेंगे। जितनी हमने ऊपर की साइड में रखी उतनी ही हमको नीचे ही रखना है और गले का शेप दे देना है इस तरीके से। और आपको अब कट करके निकाल लेना है। अब आपको मेन वाले पार्ट को रखना है और कटिंग कर लेनी है अस्तर वाले पार्ट की। तो देखो मैंने कटिंग कर ली है। अब आपको जो मेन वाला पार्ट है इसको हाफ इंच बढ़ाते हुए कट कर लेना है गले को। अब आपको मेन वाला जो पार्ट है इसको सीधा रखना है। तो आपको मेन वाले पार्ट को सीधा रख लिया है। अब अस्तर वाले पार्ट को उल्टा रख लेंगे और गले में हमको सिलाई लगा लेनी है। उससे पहले हमको पिन लगा लेनी है, तो पिन से हमारा अच्छा सेट हो जाएगा, ये कहीं से भी हमारा कपड़ा खिसकेगा नहीं। और आपको सिलाई लगा लेनी है। तो मैं इसी तरीके से पूरे गले में सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी।
तो देखो मैंने सिलाई लगा ली है गले में, अब आपको सुई को बाहर को निकाल लेना है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है गले की तरफ उसको कट करके निकाल लेंगे। तो ये हमारा कपड़ा कट हो गया है। अब आपके गले में छोटे-छोटे कट लगा लेना है ताकि इससे आपका गला आसानी से मुड़ सके। अगर आप चाहो तो इसमें बुकरम का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने बिना पेपर पेस्टिंग से और बुकरम से बना है, तो आप चाहो तो इसको बिना पेपर पेस्टिंग से भी बना सकते हो, इससे भी अच्छा गले का शेप आता है। तो देखो मैंने गले को पलट लिया है और साइड में पिन को लगा लिया है। अब आपको गले की तरफ में सिलाई को लगा देना है। अच्छे से आपको सेट करते हुए गले में सिलाई लगाना है। तो गले में सिलाई लग चुकी है। अब सभी तरफ से भी हमको सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेना है। तो मैं पूरे में ही सिलाई को लगा लूँगी साइड से। तो देखो हमारी सिलाई लग चुकी है। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है उसको कट करके निकाल देंगे। तो देखो एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है। अब हम गले की तरफ पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी की चौड़ाई रखी है मैंने एक इंच। तो आपको पट्टी को ये ऐसे लगा देना है और एक्स्ट्रा पट्टी को कट करते हुए आपको गले में छोटे-छोटे कट लगा लेना है। तो देखो मैं अब पट्टी को पलट रही हूँ। तो पट्टी को आपको डबल करते हुए सिलाई को कंप्लीट कर लेना है गले की। तो देखो हमारे गले में सिलाई लग गई है। अब हम पीछे की पार्ट की प्लीट्स डालेंगे। तो आपको डबल करके एक कट लगा लेना है बीच सेंटर में और फिर हमको इस तरीके से इसको चार फोल्ड करते हुए कट लगा लेना है। तो हमारे दोनों कट आ जाएंगे साइड में और चार इंच की हम लंबाई रखेंगे। दोनों तरफ से चार चार इंच की इसमें लंबाई को रखेंगे और प्लीट्स को बना लेंगे हम। तो मैं इसी तरीके से दूसरी वाली प्लीट्स को भी कंप्लीट कर लिया है। अब हम नीचे की साइड में पट्टी को लगाएंगे। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है उसको कट कर देंगे हम नीचे की साइड से और एक्स्ट्रा पट्टी को भी कट कर दिया है। अब आपको मेन वाले अस्तर वाले पट्टी को लेना है और इस तरीके से सिलाई को लगा देना है। पट्टी को आप फोल्ड कर लेंगे।
तो देखो मैंने पट्टी को फोल्ड कर लिया है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैं ये ने कुछ इस तरीके से पीस लिए। तो पीस की लंबाई और चौड़ाई ढाई इंच लंबाई और ढाई इंच इसकी चौड़ाई है। और आपको डबल करते हुए कॉर्नर को मोड़ लेना है ताकि इससे हमारी नोक नहीं निकलेगी। और साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैं सारे पीस को जो है कंप्लीट कर लूँगी। आपको नोक को मोड़नी है और जो बाहर की साइड में कपड़ा है उसको कट कर लेना है, तो इससे फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो देखो मैंने सारे पीस को कंप्लीट कर लिए है। अब हम इसको पलट लेंगे और पलट के आपको अच्छे से इसके नोक को निकाल लेनी है। तो जो आपके पास में कोई सी भी नोक वाली चीज़ हो तो उससे अच्छे से आपको नोक को निकाल लेना है। तो मैं इसी तरीके से सारे को पलट लूँगी। तो देखो मैंने सारे पीस को जो है पलट लिए हैं। अब मैं इसमें और इस तरीके से पांच निशान लगाऊंगी। हमारे पांच लटकन है तो पांच निशान लगा लूँगी मैं। और आपको सुई धागे को ले लेना है। तो आपको इस तरीके से सुई को अंदर से डालनी है और एक मोती ले लेना है। तो देखो इस तरीके से मैं इसमें लटकन को लगा रही हूँ। तो आपको इसी तरीके से लगाना है। तो आप देखो मैं किस तरीके से लगा रही हूँ इसमें लटकन। तो ये डिज़ाइन बनने के बाद ही बहुत ही सुंदर इसका लुक आता है। तो आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। आजकल बहुत ही ज़्यादा चलने वाली डिज़ाइन है ये, बहुत ही ज़्यादा चल रही है ये डिज़ाइन। तो मैं इसी तरीके से सारे लटकन को जो है कंप्लीट कर लूँगी। तो देखो ये हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरीके से लग रही है। तो फ्रेंड्स कितना सुंदर इसमें लुक आ रहा है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।